So hey guys, this is your brother Ritik Meghwani, welcome back to my YouTube channel. Guys आज हम लोग बात करने वाले हैं chandigarh university के बारे में। गाइस पिछले कुछ वीडियोस में आप लोगों की काफ़ी ज़्यादा रिक्वेस्ट आ रही थी कि भैया चंडीगढ़ पे एक वीडियो बनाओ। तो गाइस आज हम लोग इसकी A to जेड बातें कवर करेंगे, इसके प्लेसमेंट, फीस स्ट्रक्चर, भैया क्या हमें इस कॉलेज में एडमिशन लेना चाहिए कि नहीं, भैया किन बच्चों के लिए कॉलेज है, भैया कॉलेज लाइफ कैसी होगी, प्लेसमेंट अपॉर्चुनिटीज़ क्या है, सारी बातें कवर करेंगे आज की इस वीडियो में। यहाँ पे गाइस हम लोग जितनी भी बातें करेंगे यार ये सारी हमने खुद cu के स्टूडेंट से पता की हैं, ठीक है। तो पूरी बातें यार हमारी ऑनेस्ट होने वाली हैं, क्योंकि आपका करियर ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, सारी बातें ऑनेस्ट होने वाली हैं। तो यार बिना किसी देरी के हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले गाइस अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो मैं आपको बता दूं, हम लोग काफ़ी सारे college reviews कवर करते हैं, ऑलरेडी हम काफ़ी सारे कवर कर चुके हैं, काफ़ी डिटेल रिव्यू होते हैं हमारे, सारी चीज़ें हम लोग लगभग कवर करते हैं सारे रिव्यूज़ में। तो मेक श्योर करें यार आप चैनल को Subscribe कर लें। काफ़ी सारे लोगों ने यार अभी तक Subscribe नहीं किया है, ठीक है, मतलब 80-85% लोग हैं, तो Subscribe कर लो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अब गाइस जल्दी से chandigarh university का एक ओवरव्यू ले लेते हैं। तो गाइस 2012 में कॉलेज बना था। लोकेशन की बात करें तो घेरुआ पंजाब में आपको ये कॉलेज देखने को मिल जाता है। काफ़ी लोगों के दिमाग में आ रहा होगा कि भैया ये चंडीगढ़ में है, नहीं यार ये चंडीगढ़ में नहीं है। चंडीगढ़ से 30-35 किलोमीटर दूर एक घेरुआ शहर या फिर बोलो गाँव है, वहाँ पे कॉलेज बनाया गया है, ठीक है। तो जिन लोगों के यार ख्वाब हो कि चंडीगढ़ में जाएंगे तो यार ऐसा नहीं है, ठीक है। चंडीगढ़ से यार काफ़ी आउट में है कॉलेज। इंस्टीट्यूट टाइप की बात करेंगे इस तो एक प्राइवेट कॉलेज है, ठीक है। कैंपस एरिया की बात करें तो 100 प्लस एकड़ आपको देखने को मिल जाता है, काफ़ी बड़ा कैंपस है यार। इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करें तो काफ़ी डिसेंट इंफ्रास्ट्रक्चर हमको देखने को मिल जाता है, जैसे हर प्राइवेट यूनिवर्सिटी में होता है वैसे ही। रैंकिंग की बात करें गाइस तो इसको एनआरएफ में 84 दी गई है इंजीनियरिंग में। एंड हम लोग कनेक्टिविटी की बात करें तो कनेक्टिविटी यार आपकी 29 किलोमीटर दूर पड़ता है आपको चंडीगढ़ इंटरनेशनल एयरपोर्ट से। यहाँ पे 34 किलोमीटर दूर आपको चंडीगढ़ रेलवे स्टेशन से देखने को मिल जाता है। यहाँ पे गाइस बात करें किस तरीके से आप कॉलेज पहुँचेंगे तो यार अगर आप यहाँ पे चंडीगढ़ एयरपोर्ट पे उतरते हैं तो यहाँ पे आप डायरेक्ट कैब या फिर ऑटो ले सकते हैं। अगर आप रेलवे स्टेशन से आते हैं तो यहाँ पे आप अगेन डायरेक्ट कैब या फिर ऑटो ले सकते हैं। करीबन करीबन 45 मिनट से लेके 1 आवर के बीच में यहाँ पे टाइम लगता है। अगर आप बस से जाएंगे गाइस तो यहाँ पे आपको पहले खरार में उतरना पड़ेगा, वहाँ पे आप उतरेंगे, उसके बाद वहाँ से आप ऑटो लेके डायरेक्ट chandigarh university पहुँच सकते हैं। तो कनेक्टिविटी में यार अगर आप डायरेक्ट जाते हैं ऑटो से या फिर कैब से तो दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है। बाकी बस में आपको एक दो स्टेशन चेंज करने पड़ते हैं। यहाँ पे हम फेयर की बात करें यार तो 400 से 500 के बीच में आपका यहाँ पे कैब का आ जाता है। यहाँ पे गाइस बात करें फीस स्ट्रक्चर की तो यहाँ पे गाइस कोर्स के हिसाब से यहाँ पे फीस स्ट्रक्चर वेरी करती है। यहाँ पे मैं कंप्यूटर साइंस की बताने वाला हूँ आपको, तो करीबन करीबन 2.1 लाख के आसपास हमको ट्यूशन फीस देखने को मिल जाती है, ठीक है, एक साल की। हॉस्टल की बात करें तो 81,000 से लेके 1,55,000 तक यहाँ पे पर ईयर हमको देखने को मिलता है। अब यहाँ पे इतना ज़्यादा डिफरेंस कैसे, 81,000 में यार आपका 5 सीटर 4 सीटर टाइप रूम आते हैं। अगर मैं यहाँ पे 1,55,000 में बात करूँ तो एसी सिंगल सीटर रूम है, ठीक है। तो वो आपके ऊपर डिपेंड करता है आप कौन सा वहाँ पे लेते हैं। मैथ्स की बात करेंगे तो 32,400 के आसपास आपका मैथ्स का खर्चा जाता है। टोटल 4 साल की फ़ीस की बात करें तो यार यहाँ पे आपकी 14.8 लाख के आसपास आपका 4 साल का यहाँ पे खर्चा चले जाता है।
जिसमें आपका जो हॉस्टल रहेगा वो फाइव सीटर नॉन एसी रहेगा, ठीक है। ये बात आपको ध्यान रखनी है। अगर आप यहाँ पे सिंगल सीटर लेते हैं, एसी लेते हैं, तो यही आपका सेवनटीन पॉइंट एट लाख के आसपास चले जाता है, ठीक है। तो कंप्लीटली आपके ऊपर डिपेंड करता है आप किस तरीके से वहाँ पे रहना चाहते हैं। यहाँ पे गाइस बात करते हैं स्कॉलरशिप के बारे में, तो काफ़ी तरीके की स्कॉलरशिप chandigarh university प्रोवाइड कराते हैं, लगभग सात से आठ प्रकार की। लेकिन हम लोग यार जो पॉपुलर हैं class twelfth and JEE mains वाली, उसके बारे में बात करते हैं। यहाँ पे गाइस आपको फिफ्टी परसेंट सेमेस्टर फी में स्कॉलरशिप मिल जाती है अगर आपके नाइन्टी से ऊपर हैं बोर्ड्स में क्लास ट्वेल्थ में, एटी फाइव से एटी नाइन के बीच में तो ट्वेंटी परसेंट, एटी से एटी फोर के बीच में तो टेन परसेंट। यहाँ पे हम जेईई मेंस के बेसिस पे बात करें तो अगर आपकी ट्वेंटी फाइव थाउजेंड से अंडर है रैंक तो यहाँ पे आपको हंड्रेड परसेंट सेमेस्टर फी में स्कॉलरशिप मिल जाती है। अगर ट्वेंटी फाइव थाउजेंड से फिफ्टी थाउजेंड के बीच में तो सेवेंटी फाइव, यहाँ पे आ-, आगे आप देख सकते हैं। यहाँ पे गाइस एक बात मैं आपकी क्लियर कर दूँ, काफ़ी लोगों को डाउट रहता है कि ये स्कॉलरशिप हमारी चार साल तक चलेगी या फिर फर्स्ट ईयर में रहती है। यहाँ पे आपकी चार साल तक स्कॉलरशिप नहीं रहती है। अगर आपको स्कॉलरशिप यहाँ पे कंटिन्यू करनी है तो guys seven point five C G P यहाँ पे आपको मेंटेन करके चलना पड़ता है। एंड यार एक दो कंडीशन और है, आप यहाँ पे फेल नहीं होने चाहिए। अगर आप थोड़ा बहुत आपके एग्जाम्स वगैरह बेकार जाते हैं, फेल वगैरह हो जाते हैं, ठीक है, तो यहाँ पे यार आपको स्कॉलरशिप डिसकंटिन्यू कर दी जाती है। ये आपको पहले से यार पता होना चाहिए, क्योंकि काफ़ी बच्चे ऐसे होते हैं कि स्कॉलरशिप के चक्कर में एडमिशन लेते हैं, बाद में एक साल बाद हो सकता है उनको स्कॉलरशिप नहीं मिले, तो आपको ध्यान में रखना है। गाइस बात करते हैं मोड ऑफ एडमिशन के बारे में। तो यार chandigarh university में हर तरीके से एडमिशन हो जाता है, आपका सी यू सेट के थ्रू हो जाएगा, आपका जेईई मेंस के थ्रू हो जाएगा, आपका ट्वेल्थ के बेसिस पे हो जाएगा। तो एडमिशन लेने में यार कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। Placements की बात करें गाइस तो यहाँ पे Placements यार इन लोगों ने अपनी वेबसाइट पे काफ़ी ज़्यादा, मतलब समझ रहे हो ना, बढ़ा चढ़ा के बताएं। मैं आपको पहले वो बता देता हूँ। मतलब थर्टी सिक्स लाख यार यहाँ पे हाईएस्ट पैकेज था, ठीक है। ट्वेंटी लाख जो पैकेज यहाँ पे दिया था, पंद्रह से ज़्यादा कंपनीज थी, थर्टी से ज़्यादा कंपनीज ऐसी थी जिन्होंने पंद्रह लाख का पैकेज दिया था, सेवेंटी से ज़्यादा कंपनीज ऐसी थी जिन्होंने दस लाख का पैकेज दिया था, एंड टू नाइन्टी प्लस कंपनीज ऐसी थी जो कि पाँच लाख के आसपास पैकेज देती हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मेजोरिटी जो कंपनी है वो यार टू नाइन्टी कंपनीज हैं जो कि मास रिक्रूटर टाइप रहेंगी, ठीक है। बाकी यार यहाँ पे सात हज़ार चार सौ के आसपास प्लेसमेंट ऑफर्स थे। तो जो यार मुझे स्टूडेंट्स ने बताया वहाँ के कि भैया लगभग लगभग पैकेज कितना जाता है, तो यार साढ़े चार लाख के आसपास आपका एवरेज पैकेज रहता है chandigarh university में, बिल्कुल सत्य वचन है, ठीक है। यहाँ पे हम बात करें तो यार दो से तीन यार टॉप प्रोडक्ट बेस्ड कंपनी यहाँ पे आती हैं, जैसे माइक्रोसॉफ्ट हो गई, अमेजोन हो गई, कैंपस में विजिट करती हैं। लेकिन अगेन यार बहुत ज़्यादा यहाँ पे मात्रा में बच्चे हैं, ठीक है, हज़ारों में बच्चे हैं यहाँ पे, तो अगेन यार वो टॉप ट्वेंटी टॉप थर्टी स्टूडेंट्स में आना काफ़ी मुश्किल हो जाता है। तो मैं यही बोलूँगा कि यार चंडीगढ़ में आपको यहाँ पे कंपनीज आती हैं यार, ठीक है, तीन चार कंपनीज आपको मिल जाती हैं ऐसी जो कि थर्टी लाख के ऊपर पैकेज देती हैं, ठीक है। अगेन यार बात वही है कि चार पाँच हज़ार यहाँ पे बच्चे हैं इंजीनियरिंग में, ठीक है, तो आपको वही टॉप ट्वेंटी टॉप थर्टी बच्चों में आना पड़ता है, ठीक है। Placements यार काफ़ी ओवर प्रमोटेड बोलूँगा मैं वेबसाइट पे, ठीक है, क्योंकि यार यहाँ पे हर जगह हाईएस्ट पैकेज चलता है, ठीक है। एक्चुअल पैकेज क्या मिल रहे हैं बच्चों को वो यहाँ पे शो करना चाहिए। एवरेज पैकेज हमको कहीं भी वेबसाइट पे नहीं देखने को मिलता है, ठीक है। हम लोगों को बाकी सोर्सेज से पता करना पड़ता है, बच्चों से बात करके पता करना पड़ता है, तब जाके यार हमको एवरेज पैकेज यहाँ पे समझ में आता है, ठीक है। यहाँ पे गाइस बात करें हॉस्टल की, उससे पहले गाइस बात कर लेते हैं बेस्ट थिंग्स के बारे में जो कि chandigarh university की मानी जाती है। सबसे पहले यार काफ़ी ब्यूटीफुल लश ग्रीन कैंपस आपको देखने को मिल जाता है, काफ़ी बड़ा कैंपस है, इंफ्रास्ट्रक्चर काफ़ी टॉप नॉच बनाया गया है।
जैसे प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ में होता है बिल्कुल वैसे ही यार यहाँ पे काफ़ी इजीली आपको एडमिशन मिल जाता है, ठीक है। मतलब अगर आपके बोर्ड्स में साठ सत्तर परसेंट है, ठीक है, आपको नहीं मिल रहा है कोई और अच्छा कॉलेज, तो कोई भी यहाँ पे एडमिशन ले सकता है। नेक्स्ट गाइज यहाँ पे स्कॉलरशिप काफ़ी सारी प्रोवाइड कराते हैं, करीबन करीबन थर्टी थ्री करोड़ वर्थ की स्कॉलरशिप यहाँ पे हर साल दी जाती है बच्चों को। एंड गाइज यहाँ पे ना आपको काफ़ी अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट जगह के बच्चे यहाँ पे मिलते हैं, ठीक है। काफ़ी डाइवर्सिटी आपको देखने को मिलती है कैंपस में, कोई साउथ से आ रहा है, कोई नॉर्थ से आ रहा है, कोई यहाँ पे मध्य प्रदेश से आ रहा है, कोई बिहार से आ रहा है, काफ़ी अलग अलग जगह के बच्चे यहाँ पे आपको देखने को मिलते हैं। यहाँ पे गाइस मैं बोलूँगा चंडीगढ़ में यार आपको जैसे अपॉर्चुनिटीज़ मिलती हैं, ठीक है, हम ये नहीं बोलेंगे कि यार बिल्कुल ही अपॉर्चुनिटीज़ नहीं है। अगेन मैं यही बोलूँगा कि प्राइवेट कॉलेज है, चार से पाँच हज़ार बच्चे हैं यार इंजीनियरिंग में, ठीक है। वो टॉप के जो स्टूडेंट्स हैं ना उनमें आपको आना पड़ेगा अगर आपको हाईएस्ट पैकेज टाइप चाहिए प्लेसमेंट तो। बाकी यार साढ़े चार से पाँच लाख के बीच में मैंने बता चुका हूँ, ठीक है। तो ये यार कुछ बातें chandigarh university की। अब गाइस बात करते हैं वर्स्ट थिंग्स के बारे में जो कि chandigarh university की मानी जाती हैं। यार मैंने बच्चों से बात करके ये सारी चीज़ें मैंने यहाँ पे लिखी हुई हैं। तो यार यहाँ पे अगेन स्टूडेंट काफ़ी ज़्यादा है। अगर मैं बात करूँ तो टोटल तेरह हज़ार के आसपास बच्चे हैं जो कि टोटल फोर ईयर प्रोग्राम में यहाँ पे पढ़ रहे हैं, ठीक है। इंजीनियरिंग की बात करें तो चार से पाँच हज़ार बच्चे। सेकंड बात करें तो यार हर बच्चे को यहाँ पे अच्छी कंपनी में जॉब नहीं मिलती है। अच्छी कंपनी मतलब छः लाख के ऊपर, आठ लाख के ऊपर, दस लाख से ऊपर, काफ़ी लिमिटेड बच्चे होते हैं यार। इसके बाद बात करें तो यार ये मार्केटिंग में काफ़ी ज़्यादा पैसा खर्च करते हैं। भैया इसमें कोई बुराई है? कोई बुराई नहीं है यार। इससे क्या होता है कि कई बार ना हमारे सबकॉन्शियस माइंड में ये सारी चीज़ें बैठ जाती हैं, बड़ा बड़ा कैंपस, हाईएस्ट पैकेज फोर्टी लैक्स, तो कहीं ना कहीं यार बच्चा सोचने लगता है कि यार एक बार मैं देखता हूँ क्या है यूनिवर्सिटी, ठीक है। तो यहाँ पे अगर जिसको नहीं भी लेना होता है ना तो मार्केटिंग के कारण यार हमारा सबकॉन्शियस बोले जाता है कि यार यहाँ पे चंडीगढ़ को एक बार देख लो, chandigarh university को देख लो, हाईएस्ट पैकेज चालीस लाख गया है, ठीक है। तो मार्केटिंग काफ़ी ज़्यादा है, मतलब आज के टाइम पे देख रहे हैं यार तो हर जो टॉप प्राइवेट यूनिवर्सिटी हम बोलते हैं जिनको सो कॉल्ड, तो यार मार्केटिंग बहुत ज़्यादा कर रहे हैं, ठीक है। इसमें कोई बुराई नहीं है, लेकिन यार वो जो हाईएस्ट पैकेज वाली मार्केटिंग है ना वो बिल्कुल पसंद नहीं आती है। उसके बाद गाइस बात करें तो यहाँ पे क्वारा पे आपको काफ़ी सारे पेड प्रमोशन देखने को मिल जाते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे यूनिवर्सिटी के लोग करते हैं, कौन करता है मुझे आइडिया नहीं है, लेकिन काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे क्वारा पे पेड प्रमोशन आपको देखने को मिलते हैं। उसके बाद गाइज यहाँ पे अगर आप टाइम पे फीस पे नहीं करते हैं यार chandigarh university में तो काफ़ी दिक्कत हो जाती है आपको, ठीक है। काफ़ी तरीके की दिक्कतें आपको एग्जाम्स वगैरह में नहीं बैठने देते हैं, क्लासेस में नहीं आने देंगे, काफ़ी सारी चीज़ें यार आपको यहाँ पे फेस करनी पड़ती है अगर आप टाइम पे फीस नहीं पे करते हैं, ठीक है। तो एक बात मैं आपको एडवाइस देना चाहता हूँ, अगर आप चंडीगढ़ में एडमिशन लेते हैं तो मेक श्योर कीजिए कि आप अच्छे से अफोर्ड कर पा रहे हैं, ठीक है। आपके पास पहले से पैसे हों, जब भी वो फीस मांगे उससे पहले ही आपके पास पैसे होने चाहिए, नहीं तो यार ये काफ़ी तकलीफ हो जाती है, ठीक है। प्राइवेट कॉलेज है, कुछ कर नहीं सकते हैं। इसके बाद गाइज यहाँ पे सेवेंटी फाइव परसेंट अटेंडेंस यार मस्त हो जाती है, ठीक है, क्योंकि यार यहाँ पे हर सब्जेक्ट में सेवेंटी फाइव होनी चाहिए। अगर आपकी नहीं होगी तो यार यहाँ पे आपको डिटेन कर देते हैं। अगेन यार आठ से दस हज़ार आपसे चार्ज करेंगे अगर आप इंजीनियरिंग कर रहे हैं तो। अगर आप दूसरी ब्रांच से हैं या फिर दूसरे कोर्स हैं तो चार पाँच हज़ार आपसे लेते हैं। तो ये आपको ध्यान में रखना है यार कि अगर आपकी सेवेंटी फाइव परसेंट अटेंडेंस नहीं मेंटेन हो पाती है तो आपको डिटेन कर देते हैं। अगेन यार काफ़ी सारे एप्लीकेशन फॉर्म आपको भरने पड़ते हैं, पेरेंट्स का झंझट, बहुत सारी चीज़ें होती हैं। तो ये चीज़ें यार कुछ जो कि बच्चों को नहीं पसंद आ रही है, ये सारी मुझे बच्चों ने बताई है। नेक्स्ट गाइज यहाँ पे यार सिक्योरिटी काफ़ी ज़्यादा टाइट रहती है, बिल्कुल नॉन नेगोशिएबल रहता है, ठीक है। आपको किसी भी तरीके की छूट नहीं मिलती, आप रात में घूम नहीं सकते यार, ठीक है, ज़्यादा इंजॉय नहीं कर सकते हैं।
तो कहीं ना कहीं यार आपकी कॉलेज लाइफ भी थोड़ी बहुत सफ़र कर रही होती है। यहाँ पे यार इसको अलग अलग पर्सपेक्टिव से हम समझते हैं। अगर मैं स्टूडेंट पर्सपेक्टिव से देखूँ तो यार ये बिल्कुल बेकार बात है, ठीक है। हम कॉलेज में आए, कॉलेज लाइफ हमारी अच्छी नहीं होगी तो क्या मतलब। सेकंड हम लोग देखें तो यार पेरेंट्स के पर्सपेक्टिव से थोड़ा देखते हैं तो पेरेंट्स को भी अच्छा लगता है यार सिक्योरिटी ज़्यादा है, ठीक है, हमारा बच्चा सेफ रहेगा, ज़्यादा उदम नहीं करेगा। थर्ड हम लोग देखें कॉलेज के पर्सपेक्टिव से, अब कॉलेज भी अपनी जगह यार कहीं ना कहीं सही होता है। इतने सारे हज़ारों में लोग यहाँ पे पढ़ रहे हैं, तेरह चौदह हज़ार लोग यहाँ पे पढ़ रहे हैं। अगर सोचो कि यहाँ पे ज़्यादा सिक्योरिटी नहीं होगी तो कॉलेज कॉलेज ही नहीं बचेगा। रात में पता लगा सब घूम रहे हैं, ठीक है, कोई अपने हॉस्टल में नहीं है। अगेन हम लोग स्टूडेंट पर्सपेक्टिव से सोचें तो बिल्कुल बेकार बात है ये। कॉलेज मैनेजमेंट यार थोड़ा बहुत स्ट्रिक्ट आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। कई बार ऐसा लगेगा कि यार हमारी बातें वगैरह नहीं सुनी जा रही है, ठीक है। कई बार आपकी मतलब आपको कोई कंप्लेन करनी होगी तो आपको ज़्यादा भाव वगैरह नहीं देते हैं, तो कई बार ऐसी चीज़ें होती हैं। और हम लोग बात करें तो अगर आप सोच के आ रहे हैं कि चंडीगढ़ में हम बढ़िया चंडीगढ़ वाली लाइफ मिलेगी तो ऐसा कुछ नहीं है। चंडीगढ़ से काफ़ी दूर है यार आपका कॉलेज, एंड आपको जो भी आपके कॉलेज में ही जो है उतना ही है, ठीक है। अब यार यहाँ पे बात करते हैं कि किसको ज्वाइन करना चाहिए chandigarh university. अगेन यार मैंने एलपीयू में भी बताया था, जिसको यार N I T, triple I T, I I T या फिर बिट्स या फिर टॉप प्राइवेट कॉलेजेस हैं वो नहीं मिलते हैं आपको, तो यार आप डेफिनेटली इसके बारे में सोच सकते हैं, ठीक है। क्योंकि अगर कुछ नहीं मिल रहा है, ठीक है, अगर आप किसी आप सिटी कॉलेज में लेते हैं तो यार उससे थोड़ी सी ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ आपको इन कॉलेज में मिल जाती हैं। अगेन अगर आपके जेईई मेंस में लो परसेंटाइल है आप डेफिनेटली ले सकते हैं, ठीक है। अगर आपको यार सिर्फ और सिर्फ डिग्री चाहिए एंड आपका फ्यूचर में प्लान है कि मुझे एमएस वगैरह करना है बाहर से, तो आप डेफिनेटली इसके बारे में सोच सकते हैं। अगेन अगर आपको अगर अपने सिटी कॉलेज में नहीं लेना है एडमिशन, आपको घर से थोड़ा बाहर निकलना चाहते हैं, ठीक है, तब आप इसके बारे में सोच सकते हैं। अब यार एक और यहाँ पे बात शेयर करना चाहता हूँ, ठीक है, आपके साथ कि अभी के जो कॉलेजेस हैं वो यार इतने ज़्यादा हज़ारों में बच्चे कैसे ले पा रहे हैं, ठीक है, कैसे एडमिशन्स ले रहे हैं बच्चे। तो यार यहाँ पे एक फार्मूला है एम ई यू करके, ठीक है, जिसमें एम का मतलब होता है मार्केटिंग। इतनी ज़्यादा मार्केटिंग आज के टाइम पे हो रही है, इतनी ज़्यादा मार्केटिंग हो रही है, यहाँ पे हाईएस्ट पैकेज दिखा दिखा के ना ऐसे एडमिशन लिए जा रहे हैं कि क्या बताएं। सेकंड होता है यार इमोशन। जब तक यार अपने को कोई भी सेल करनी होती है, ठीक है, या फिर एडमिशन कराना होता है, जहाँ पे इमोशन नहीं आएगा ना वहाँ पे वो चीज़ नहीं हो पाएगी। तो यहाँ पे इमोशन के साथ खेला जाता, खेला कैसे जाता है, मतलब इमोशन दो टाइप के होते हैं, एक होता है फियर, एक होता है ग्रीड। यहाँ पे आपको थोड़े बहुत सपने दिखाए जाते हैं हाईएस्ट पैकेज के कि फोर्टी थ्री लैक्स आपको भी मिल सकता है। यहाँ पे आपको थोड़ा बताया जाता है कि कैंपस सौ एकड़ प्लस है, चार सौ एकड़ प्लस है, छः सौ एकड़ प्लस है, तो यहाँ पे कुछ आपको इस तरीके की चीज़ें बताई जाती है। थर्ड, यहाँ पे आपको अर्जेंसी क्रिएट करते हैं। यू का मतलब होता है अर्जेंसी। बेसिकली यहाँ पे लास्ट डेट दी जाएगी, इस डेट के बाद आपको एडमिशन नहीं मिलेगा। अगर आपको एडमिशन चाहिए तो आपको इस डेट से पहले फीस भरनी पड़ेगी, अगर आपको ये करना है तो उससे पहले करो। तो ये अर्जेंसी क्रिएट करते हैं जिनके कारण बच्चे थोड़ा बहुत घबरा के एडमिशन ले लेते हैं, ठीक है। अभी तो जेई नहीं हुआ यार, एक और अटेम्प्ट बचा है अपना, ठीक है। अभी तो यार हमारा रिजल्ट नहीं आया, एडवांस बचा है, कितने सारे अभी एग्जाम्स बचे हैं, उससे पहले यार काफ़ी प्राइवेट कॉलेजेस अपने एडमिशन्स करा के बस। तो यार यहाँ पे आपको थोड़ा सा समझना पड़ेगा कि आपको अगर और अच्छे अच्छे ऑप्शंस आपके पास अवेलेबल हैं तो आप डेफिनेटली उनके बारे में ज़्यादा सोचिए, क्योंकि यार प्राइवेट कॉलेजेस आज के टाइम पे यार बहुत ही अलग टाइप से बिजनेस कर रहे हैं, ठीक है, ये ऑनेस्ट है। अब गाइस बात करते हैं कि यहाँ पे आपके हॉस्टल्स में क्या क्या फैसिलिटीज़ हैं, जल्दी से कवर करेंगे इसको। हॉस्टल्स यार काफ़ी वेल मेंटेन्ड है, ठीक है, काफ़ी अच्छी हॉस्टल फैसिलिटी आपको प्रोवाइड कराते हैं ये लोग। Both AC and non AC type room available है, twenty four into water supply है, वाईफाई है।
इंटरनेट फैसिलिटी है, फर्निश्ड रूम्स मिलते हैं यार आपको। यहाँ पे नाइट कैंटीन भी है आपके लिए एंड सलून वगैरह भी आपको कॉलेज में देखने को मिल जाता है। बाकी चीज़ें आप पढ़ सकते हैं। जिम वगैरह भी है यार आपके पास। यहाँ पे स्मोकिंग एंड अल्कोहल वगैरह अगर आप लेते हैं तो बिल्कुल यहाँ पे काफ़ी स्ट्रिक्ट एक्शन लिए जाते हैं आपके खिलाफ, ठीक है। यहाँ पे यार गेस्ट रूम वगैरह भी मिल जाता है आपको, ठीक है। अगर आपके पेरेंट्स वगैरह आते हैं तो यहाँ पे रुकने की व्यवस्था आपके पास है। डाइनिंग फैसिलिटीज़ की बात करें तो वेजिटेरियन मैस यार काफ़ी अच्छी बताई गई है यहाँ पे। यहाँ पे हर दो तीन महीने में मैस मीनू आपका चेंज होता रहता है। यहाँ पे क्लीनलीनेस एंड हाइजीन है यार काफ़ी, आपकी जहाँ पे भी डाइनिंग एरिया रहता है वो काफ़ी क्लीन रहता है। यहाँ पे फूड की बात करें तो ओकेश है, हर मैस में यार हमको ऐसा ही देखने को मिलता है। एंड यहाँ पे बात करें तो काफ़ी सारे कैंटीन्स एंड कैफेटेरियाज हैं, तो अगर आपको एडमिशन मिलता है तो खाने पीने की ऐसी जनरली दिक्कत नहीं जाती है, ठीक है। अब गाइस बात करते हैं यहाँ पे स्पोर्ट्स के बारे में। तो यार काफ़ी सारे स्पोर्ट्स यार होते रहते हैं chandigarh university में, हर साल मतलब काफ़ी सारे टाइटल्स ये लोग जीत के आते हैं। अगर आपको जानना है कौन से कौन से स्पोर्ट्स हैं यहाँ पे, तो यहाँ पे टेनिस है, बैडमिंटन है, बास्केटबॉल है, ठीक है। यहाँ पे आपको स्पोर्ट्स फील्ड मिल जाती है, क्रिकेट फुटबॉल जैसी। यहाँ पे बात करें तो गाइस काफ़ी सारे गोल्ड मेडल वगैरह भी यार स्टूडेंट जीत के आते हैं। तो काफ़ी सारी चीज़ें होती रहती हैं यार। आपको एक जिम भी अवेलेबल हो जाती है, लगभग हर हॉस्टल में यहाँ पे आपको एक जिम देखने को मिल जाती है। तो गाइस ओवरऑल बात करें chandigarh university के बारे में तो यार अगेन मैं यही बोलूँगा कि अगर आपको कुछ और नहीं मिलता है, ठीक है, तो आप ले सकते हो यार, ठीक है। यहाँ पे प्लेसमेंट अपॉर्चुनिटीज़ आपको मिलती हैं, लेकिन अगेन काफ़ी ज़्यादा कॉम्पिटिशन है। अगेन आपको चार पाँच हज़ार बच्चों को बीट करके यार टॉप फिफ्टी टॉप हंड्रेड में आना पड़ेगा एक अच्छे प्लेसमेंट के लिए। अगेन मैं यही बोलूँगा अगर आपको और कोई कॉलेज नहीं मिलता है यार अच्छा, तो आप इसके बारे में सोच सकते हो, ठीक है। काफ़ी सारी फैसिलिटीज़ आपको chandigarh university प्रोवाइड कराता है, ठीक है। प्लेसमेंट्स वगैरह आपको चार से पाँच लाख के बीच में जनरली देखने को मिलते हैं। सो गाइस ये था आज का वीडियो। अगर आपको इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी डाउट आता है आप कमेंट में पूछ सकते हैं। कोई भी यार और college reviews आपको चाहिए मुझे कमेंट करके बताओ। जनरली यार जो ज़्यादातर बच्चे कमेंट करते हैं उसी पे नेक्स्ट रिव्यू यहाँ पे आ रहा होता है, तो मैं यही बोलूँगा कि आप कमेंट करो, ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट आएंगे तो उसी के ऊपर यार नेक्स्ट रिव्यू आएगा, ठीक है। सो गाइस ये था आज का वीडियो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Stay safe, peace out.